प्रदेश का Vishwas Sarang जो कि चिकित्सा और शिक्षा मंत्री हैं वो हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। और Vishwas Sarang जी, अब सीधे मैं आपसे ही सवाल ले लेती हूं। एम पी में Corona Vaccine को लेकर क्या तैयारी पूरी हो चुकी है? आज दिन भर क्या कुछ चलता रहा, किस तरह से आप लोगों ने पूरे प्रदेश को तैयार किया है? वैक्सीनेशन की प्रक्रिया जब भी शुरू हो पाएगी उसके लिए विस्तार से अगर जानकारी आप देना चाहें।
निश्चित रूप से हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के निर्देश पर वैक्सीनेशन की पूरी तैयारी हमने नीचे तक जमा ली है। मैं इस अवसर पर देश के प्रधानमंत्री जी को बहुत बधाई दूंगा। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ये देश पूरी तरह Corona के हर युद्ध में मुस्तैदी के साथ लड़ा और अब वैक्सीन बनाने में भी ये दुनिया का नेतृत्व कर रहा है और एक सौ सैंतीस करोड़ जनता को जिस ढंग से वैक्सीनेशन के लिए आगे लेके जाना है उसमें भी हमारी पूरी तैयारी मोदी जी ने करवाई है।
जी। हाँ। जी
नीचे तक हमारी पूरी तैयारी, हमारी कोल्ड चेन डेवलप हो गई है। नीचे तक कोल्ड चेन के माध्यम से वैक्सीन को ट्रांसपोर्ट करना, निर्धारित तापमान को बरकरार रखना और हमारे वैक्सीनेटर के माध्यम से सभी हमारे जो जिनको वैक्सीन देनी है उनको सुचारू रूप से वैक्सीन देने की हमने पूरी तैयारी कर ली है।
जी कई जगहों पर जाकर आपने भी तैयारियों का जायजा लिया है, मैं चाहूंगी उसके बारे में भी आप जानकारी दें। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में वैक्सीनेशन का काम कब से शुरू हो जाएगा, इसको लेकर आप लोगों को क्या जानकारी मिली है जो आप दर्शकों के साथ शेयर करना चाहेंगे?
देखिए, जैसे ही वैक्सीन आएगी हमारी तैयारी पूरी है। जैसा मैंने कहा, आज हमारा ड्राई रन हुआ, सक्सेसफुल ड्राई रन हुआ है और हमने पूरी तरह से नीचे तक की चौक चौबंद व्यवस्था करी है।
हाँ।
किस सेंटर पर कितने लोगों की लिस्ट रहेगी, हेल्थ वर्कर की लिस्ट जिस प्रकार से हमें केंद्र सरकार ने मांगी थी हमने वो भी अपनी तरफ से उपलब्ध करा दी है। तो हमारी तैयारी पूरी है। जैसे ही वैक्सीन आएगी इसको हम लगाने में पूरी तरह तैयार हैं।
ठीक है, लेकिन एक सवाल और जो मुझे लगता है कि सभी के मन में यह सवाल इस वक्त चल रहा होगा, Corona Vaccine के खर्च को लेकर, इसको लेकर क्या प्लानिंग है? फ्री में दिया जाएगा, किस तरह से दिया जाएगा? सबसे पहले बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो एक आम आदमी जानना चाहता है कि क्या Corona Vaccine जब उसको लगेगी तो क्या उसको क्या अपने जेब से पैसे देने होंगे या सरकार पूरा खर्च का वहन करेगी? इसके बारे में Vishwas Sarang जी, खर्च को लेकर क्या है प्लानिंग?
नहीं, देखिए, अभी तो ये निर्णय होना है और वैक्सीन आने दीजिए। हमारी सरकार तो हर समय जन कल्याणकारी सरकार है, जो भी निर्णय होगा वो सबके सामने आएगा।
हाँ।